नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल के जी एन आयुर्वेदा में दोस्तों आज हम आपको बबुल के पेड़ से होने वाले चमतकारी फायतों के बारे में बताने वाले हैं दोस्तों बबुल के पेड़ के बारे में तो आप जानते ही होगे से लेकर उपर की टहनी तक यह काम का है ओशिधिया गुणों के कारण है बबुल का पेड़ हमारे मानव सरीर के लिए बेहल लाबदायक है दोस्तों क्या आप अपने सरीर के गुप्त रोगों से परेशान हैं ये रतियोग आईरुवेदी कौशदी आपके सरीर के सभी गुप के जुरूर करते हैं आप हमारे चैनल के जीन आईरुवेदा पर नए हैं तो आप चैनल को जुरूर सब्स्राइब करें ताकि आप हमारे चैनल पर ऐसे ही घरेलो नुस्खे देखते रहें और आप सेहतमन बने रह सकें तो दोस्तों बबुल के पेड़ से होने वाले कुछ फायतों के बारे हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों अगर आपकी कमर दर्द की समस्या है तो इसके लिए आप सो गराम बबुल की छाल सो गराम बबुल की फ़ली और सो गराम गोंद लेकर इन्हें बराबर मात्रा में मिश्रित करने और इसके बाद मिश्रण बनाने के बा दोस्तो इसके साथ अगर आपके सरीर में कहीं खुजली हो रही है या दाद की समस्या है तो आप बबुल के फूल को पीस कर वहाँ पर लगा सकते हैं और आप दाद खाज खुजली से राहत पा सकते हैं और इसके साथ दोस्तो अगर आपके सरीर में कहीं घाव है तो आप बब पुर्षों के लिए वर्दान है बबुल की फली और बबुल की चाल और मिश्री को अगर आप बराबर मात्रा में पीश कर एक चमच सुबह और एक चमच शाम को इस्तेमाल करते हैं तो यह है पुर्षों में होने वाली खास समस्यां को ठीक करने का काम करता है तो दोस्तों का इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए इस पेड़ को आप व्यरत का पेड़ ना समझ कर इसके ओशदियर गुणों को महतव देकर आप इसके फायदे उठा सकते हैं तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट बॉक्स में हमें जरू लिखें ऐसे ही गरेलों केजियन अईरुवेदा को जरूर सब्सक्राइब करें और आप हमारे चैनल पर ऐसे हिनुस के देखते रहें ताकि आप स्वस्त रहें और मस्त रहें